Hello friends, welcome to preparation for all. आज हम करेंगे biology में बॉटनी का चैप्टर नंबर सेवन। तो चलिए, चैप्टर नंबर सेवन है हमारा इकोलॉजी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इकोलॉजी किसको बोलते हैं? रिलेशन किसके बीच में? रिलेशन लिविंग ऑर्गेनिज्म और उनके एनवायरनमेंट के बीच में रिलेशन की स्टडी को क्या बोलते हैं हम? इकोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, अब जो है बायोटिक कम्युनिटी क्या होता है? तो एक डेफिनेट प्लेस में लिविंग को जो वेरियस पॉपुलेशन है उसको क्या बोलते हैं हम? बायोटिक कम्युनिटी बोलते हैं। ठीक, और इकोसिस्टम और इकोलॉजिकल सिस्टम को पहली बार किसने वो किया था? तो टेस्ली ने किया था, टेंसली ने। ठीक है, अब इको इकोसिस्टम के कितने कंपोनेंट होते हैं? दो कंपोनेंट होते हैं, पहला है बायोटिक कंपोनेंट, दूसरा है एबायोटिक कंपोनेंट। अब बायोटिक कंपोनेंट क्या होता है? लिविंग जो पार्ट होता है उसको हम बायोटिक कंपोनेंट बोलते हैं, और जो नॉन लिविंग होता है उसको हम अबायोटिक कंपोनेंट बोलते हैं। एक एक करके चलिए पढ़ते हैं इसको। बायोटिक कंपोनेंट के तीन पार्ट होते हैं, एक है प्रोड्यूसर, दूसरा कंज्यूमर और तीसरा है डिकम्पोजर्स। ठीक, तो प्रोड्यूसर क्या होता है? जो अपना फूड, अपना फूड खुद बनाता है उसको क्या बोलते हैं हम? प्रोड्यूसर बोलते हैं। जैसे क्या हो गया, ग्रीन प्लांट हो गए, वो क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस के द्वारा अपना फूड खुद बनाते हैं, तो क्या हो गए? प्रोड्यूसर हो गए ये। ठीक, कंज्यूमर क्या होता है कि ये जो है ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंड रहते हैं, उनको कंज्यूमर बोलते हैं। मतलब ये अपना फूड नहीं बनाएंगे, लेकिन जो प्रोड्यूसर ने बनाया है उस फूड को मतलब उस पे डिपेंड रहेंगे, तो इसको क्या बोलते हैं? कंज्यूमर बोलते हैं। तीन टाइप के कंज्यूमर होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर और टर्शरी कंज्यूमर। तो ये क्या है? प्राइमरी कंज्यूमर क्या है कि प्राइमरी कंज्यूमर जो ग्रीन प्लांट्स पे है उस पे डिपेंड रहते हैं, तो उसके बीच उस कैटेगरी को हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर बोलते हैं। जैसे क्या हो गया हमारा ग्रीन, ग्रीन प्लांट, जैसे ग्रास होपर किसके ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंड रहता है, तो प्राइमरी कंज्यूमर हो गया हमारा। सेकेंडरी कंज्यूमर क्या हो गया, ऐसे जो प्राइमरी कंज्यूमर पे वो डिपेंड रहते हैं, तो उसको हम के किसको सेकेंडरी कंज्यूमर में लेते हैं। जैसे फॉक्स, वुल्फ, पीकॉक, ये सारे क्या ग्रीन प्लांट्स मतलब डिपेंड है, ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंड है, तो इनको क्या बोल देंगे हम? सेकेंडरी कंज्यूमर बोल देते हैं। टर्शरी कंज्यूमर हमारा क्या हो जाता है? टर्शरी कंज्यूमर हो जाता है जो सेकेंडरी पे डिपेंड रहते हैं, उनको हम क्या बोल देते हैं कि टर्शरी कंज्यूमर बोल देते हैं। जैसे टाइगर हो गया तो वो किस पे, फॉक्स पे डिपेंड रहता है, लायन किस पे, फॉक्स या वुल्फ पे डिपेंड रहता है, चीता भी क्या है, मतलब सेकेंडरी कंज्यूमर पे जो डिपेंड रहता है उसको हम टर्शरी कंज्यूमर बोल देते हैं। आगे हमारा डिकम्पोजर। अब डिकम्पोजर क्या है, मतलब जो क्या है, जो बैक्टीरिया या फंगी इसमें आते हैं इस डिकम्पोजर में, और ये क्या होते हैं, मेनली डेड प्रोड्यूसर होते हैं या कंज्यूमर भी होते हैं, ठीक है। और इसका फिजिकल जो एलिमेंट होता है वो चेंजेबल नहीं होता है, ठीक। तो मतलब डिकम्पोज हो जाते हैं, डिकम्पोज होके ये फिर से प्रोड्यूसर बन जाते हैं, ठीक है। तो थर्ड हमारा अब है दूसरा अबायोटिक कंपोनेंट। तो अबायोटिक कंपोनेंट में क्या आ जाता है कि कार्बन सब्सटेंस हो गए, नॉन कार्बन सब्सटेंस हो गए, क्लाइमेट फैक्टर हो गया, ये सारे अबायोटिक कंपोनेंट्स में आ जाता है हमारे। एग्जाम्पल के तौर पर वाटर है अबायोटिक कंपोनेंट्स में आ गया, लाइट जो है हमारा अबायोटिक कंपोनेंट्स में आ गया, टेम्परेचर है, एयर है, ह्यूमिडिटी है, मिनरल है, ये सारे क्या है अबायोटिक कंपोनेंट्स में हमारे आ जाते हैं, ठीक। अब फूड चेन है, तो फूड चेन क्या है, एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में ट्रांसफर करने को हम क्या बोलते हैं, फूड चेन बोलते हैं। तो देखिए प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर क्या था हमारा, ग्रास है प्रोड्यूसर, प्राइमरी कंज्यूमर कौन हो गया, ग्रास होपर, क्योंकि क्या प्रोड्यूसर को उसने एक, एक, मतलब उस पर डिपेंड है, किस पे, प्रोड्यूसर पे डिपेंड है हमारा प्राइमरी कंज्यूमर, तो क्या हो गया कि ये प्राइमरी कंज्यूमर हो गया ग्रास होपर। अब सेकेंडरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर किस पे डिपेंड है, प्राइमरी कंज्यूमर पे डिपेंड है। जैसे ब्लू बर्ड क्या है, अब ग्रास होपर पे डिपेंड है, तो ये क्या हो गई, ब्लू ब्लू बर्ड क्या हो गई, सेकेंडरी कंज्यूमर हो गई। अब टर्शरी कंज्यूमर क्या है, स्नेक है हमारा, क्योंकि वो सेकेंडरी कंज्यूमर पे डिपेंड है, ब्लू बर्ड पे डिपेंड है स्नेक। अब क्या है, टर्शरी कंज्यूमर के बाद क्या आता है, प्रीडेटर्स आ जाता है, जो आउल है वो प्रीडेटर्स, और प्रीडेटर्स के बाद क्या हो जाता है, डिकम्पोज हो जाता है, और डिकम्पोज होके फिर क्या हो जाता है, प्रोड्यूसर। और ये चेन ऐसे ही फूड चेन चलती रहती है, जो एक दूसरे की मतलब एनर्जी, एक एनर्जी दूसरे में ट्रांसफ़र करने को क्या बोलते हैं हम, फूड चेन बोलते हैं, ठीक। तो ये टॉपिक इतना सही था, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और thank you.